आज ना ब्रेकफास्ट बनाया है और ना ही लंच। आज हो रहा है हमारा Sunday ब्रंच, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गए थे pav bhaji बनाए हुए और सुबह उठते उठते भी आज थोड़ा सा लेट हो गया था। लेट नहीं मतलब कभी-कभी लेज़ी सा मन करता है ना, कुछ करने का मन नहीं होता है। तो अव्यू और आशीष गए थे मार्केट और वहाँ पर पाव लेकर के आ गया अव्यू, क्योंकि उसे पाव ऐसे ही खाना होता है। फिर आशीष थोड़ी बहुत सब्जियाँ भी लेकर के आ गए कि चलो pav bhaji बनाया जाएगा। वैसे pav bhaji बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही फटाफट से बन जाती है, आपको ज़्यादा मेहनत भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और आज की रेसिपी मतलब मैं ऐसी शेयर करूँगी ना जैसे कि स्ट्रीट में हम खाते हैं ना वैसे ही बिल्कुल टेस्ट आता है, लेकिन हाँ स्ट्रीट से भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा घर में बन कर के तैयार होता है, क्योंकि स्ट्रीट वाले ना काफ़ी ज़्यादा इसमें फूड कलर, बटर वगैरह ऐड कर देते हैं, लेकिन घर में आप अपने अकॉर्डिंग इसे बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इजी और अच्छी रेसिपी है। तो मैंने यहाँ पर दो आलू ले लिए हैं, इसे मैंने छील लिया है और टुकड़े में काट लिया है। साथ ही गाजर ले रही हूँ, तो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें सब्जियाँ कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधा गाजर लिया है, गाजर को छील करके गाजर को भी मैंने टुकड़े टुकड़े में काट लिया है। साथ ही दो तीन फूल गोभी के फूल लिए हैं मैंने। तो जो फूल गोभी है ना उसे आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं या फिर स्किप कर सकते हैं, लेकिन फूल गोभी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ एक बीटरूट, तो ये मीडियम साइज़ का है, मीडियम से थोड़ा छोटा ही होगा। और जब भी आप pav bhaji में बीटरूट लेना तो एकदम फ्रेश ताज़ा लें, इससे ना कलर बहुत ही अच्छा आता है, एकदम नेचुरल कलर, जिसमें आपको ना pav bhaji में बिल्कुल भी कलर वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और एक बीटरूट मैंने पूरा ही ऐड किया है, साथ ही एक प्याज काटा है। तो पहले हम इसे कुकर में बनाएंगे, उसके बाद में तड़का लगाएंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो घी तेल डाल दिया, साथ ही एक चम्मच के करीब बटर भी ऐड किया। उसके बाद मैंने प्याज और फूल गोभी ऐड किया है। प्याज और फूल गोभी हल्का से यहाँ पर भुन जाएगा ना, उसके बाद हम इसमें बाकी की सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। मतलब चाहें तो एक ही साथ सारी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं प्याज और फूल गोभी हल्का सा चला लेती हूँ। उसके बाद गाजर, आलू और बीटरूट भी मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मटर। तो ये फ्रोज़न मटर है, मतलब मैंने घर में ही इसे फ्रोज़न करके रखा हुआ है, वही ऐड किया है एक मुट्ठी के करीब, आधा कप के करीब होगा। साथ ही दो टीस्पून के करीब नमक ऐड किया है और वन टीस्पून मैंने इसमें pav bhaji masala ऐड किया है। यहाँ पर pav bhaji masala ऐड करने से ना जो सब्जियाँ हैं ना उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, फीकी नहीं लगती है खाने में और देखने में। वैसे बाद में नहीं लगेगी, लेकिन यहाँ ज़रूर से ऐड कीजिएगा। अब उसके बाद इसमें क्या करेंगे, पानी ऐड कर देंगे। तो इतना पानी ऐड कीजिएगा ना कि सारी सब्जियाँ इसमें डूब जाए। और हम क्या करेंगे, कुकर का ढक्कन लगा करके इसमें तीन से चार विसल आने तक के लिए पका लेंगे। तीन से चार विसल में एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है। अब मैंने यहाँ पर छः से सात कश्मीरी लाल मिर्च लिया है, जिसे कि मैंने पानी में भीगने के लिए रख दिया था आधे घंटे पहले, ये अच्छे से भीग गई है।
तो जो स्ट्रीट में बनाते हैं ना, उसमें एक लहसुन की चटनी रहती है, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है pav bhaji में। तो ये चटनी आप ज़रूर से बनाइएगा, ये pav bhaji की जान होती है। अब मैंने यहाँ पर 10 से 15 लहसुन की कलियाँ ले ली, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा कच्चा जीरा मतलब साबुत जीरा ऐड किया है और आधा नींबू का रस इसमें ऐड कर देंगे। तो ये जो चिली गार्लिक पेस्ट वाली जो चटनी है ना, इसे आप बना करके फ्रिज में रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। अगर आप इसमें ज़्यादा पानी वगैरह ऐड नहीं करेंगे तो आराम से एक से डेढ़ महीने चल जाती है। आप इसे बॉटल में डाल करके रख सकते हैं और देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा ब्राइट कलर आया हुआ है। जो हमने बीटरूट ऐड किया है और ये लाल मिर्च वाली चटनी, इसी से जो pav bhaji का कलर है ना बहुत ही अच्छा आएगा और आपको ऊपर से कलर वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जनरली आपने देखा होगा स्ट्रीट में वो लोग कलर ऐड करते हैं काफ़ी क्वांटिटी में, तो उतना हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो आप इस तरह से बनाइएगा, बहुत ज़्यादा अमेजिंग टेस्ट आता है। और ये जो चटनी है ना, इसे आप चाहें तो छः महीने तक भी स्टोर कर सकते हैं। आप कढ़ाई में तेल डालें और इस चटनी को पका लें, फिर आप इसमें किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं। पनीर चिल्ली में, चाउमीन में, मंचूरियन में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। मैं अक्सर थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बना लेती हूँ क्योंकि एक महीने में ख़त्म हो जाता है ये। और अभी तो मैं इसे pav bhaji में यूज़ करने वाली हूँ। तो अब मैं pav bhaji में तड़का लगाने के लिए, मतलब भाजी का तड़का तैयार कर रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही एक शिमला मिर्च लिया है मैंने, उसे मैंने यहाँ पर बारीक बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो चॉपर में भी इन सारी चीज़ों को चॉप कर सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह से ना हाथ से काटने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और मैंने यहाँ पर तीन टमाटर लिए, उसे भी मैंने यहाँ पर बारीक ही चॉप कर लिया है। साथ ही धनिया ले लेंगे और मतलब जितनी भी चीज़ ले रही हूँ सारी चीज़ों को बारीक ही चॉप करना है। यहाँ पर मिर्च लिया है दो, जितना तीखा आप पसंद करते हो उस अकॉर्डिंग आप इसमें मिर्च ऐड कर सकते हैं। तीन विसल आ गए थे तो मैंने उसे साइड रख दिया है। जब तक कुकर खुलेगा हम यहाँ पर तड़का बना करके तैयार कर लेते हैं। दो चम्मच के करीब कढ़ाई में मैंने बटर और तेल ऐड किया है। कोशिश कीजिएगा ना कि जो कढ़ाई लेना वो थोड़े चौड़े, मतलब उसका जो तला हो ना वो हल्का सा चौड़ा हो तो pav bhaji मिक्स करने में बहुत ही आसानी रहेगी। वैसे स्ट्रीट में जो बड़ा तवा होता है ना उसी में मिक्स करते हैं, बट घर में किसी के इतना बड़ा तवा होता नहीं है, तो आप कढ़ाई में कर सकते हैं या फिर पैन में। तो उसके बाद मैंने क्या किया ना कि प्याज और शिमला मिर्च ऐड कर दी। उसके बाद टमाटर, कसूरी मेथी, बारीक कटा हरा धनिया, मिर्च, उसके बाद हल्दी, धनिया, नमक और ये थोड़ी सी मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड की है, बहुत थोड़ी सी। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ चिली गार्लिक वाली हमारी जो चटनी बना के रखी थी ना वो वो मैंने दो से ढाई चम्मच के करीब ऐड किया है। जितना आपको तीखा पसंद हो आप उस अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा, सारा नहीं ऐड करना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो चम्मच के करीब pav bhaji masala. कोई से भी ब्रांड का pav bhaji masala यूज़ कर सकते हैं। क्या करेंगे कि अब यहाँ पर अच्छे से इसे भूनेंगे। प्याज टमाटर जो है ना, वैसे स्टार्टिंग में प्याज को हमने भूना नहीं था, अभी भूनना है।
और इधर जो कुकर का ढक्कन है ना, उसे भी मैंने खोल लिया है और जो ये सब्जियाँ हैं ना, एकदम अच्छे से गल गई है, आपको देख के ही पता चल रहा होगा और इसमें कितना अच्छा कलर आया है। तो हम क्या करेंगे, तड़के में ऐड कर देंगे ये सब्जियाँ और उसके बाद हम पटेटो मैशर से इसे आराम से मैश करेंगे। फ्लेम को एकदम लो कर दें यहाँ पर और इसे धीरे धीरे मैश करते जाएं। मैश करने में आपको यहाँ पर ना आठ से दस मिनट तक का समय लगेगा। मतलब जितने आप आराम से इसे मैश करेंगे, पकाएंगे, उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारे भाजी में। तो देखिए यहाँ पर जो सब्जियाँ हैं ना, मैश कर ली है मैंने। सारी सब्जियाँ एकदम से मैश नहीं कर देना, एकदम सॉस की तरह नहीं बना देना है। थोड़ी सी सब्जियाँ खड़ी खड़ी रहेंगी ना तो खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेंगी। ऊपर से मैंने यहाँ पर बारीक कटा हरा धनिया, आधा नींबू का रस ऐड किया है, साथ ही एक टुकड़ा और बटर ऐड किया है, क्योंकि जो pav bhaji है ना वो मतलब बटर के बिना बिल्कुल अधूरी सी लगती है, तो बटर डालना तो बनता है। वैसे आप अपने अकॉर्डिंग बटर इसमें ऐड कीजिएगा जितना आपको मन हो। यहाँ पर जो भाजी है ना थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। जब भी आप पानी ऐड करें ना भाजी में बाद में, तो आप हमेशा ही गर्म पानी ऐड कीजिएगा, उससे बहुत ही अच्छा मतलब टेस्ट आएगा, बिल्कुल भी उसकी कुकिंग प्रोसेस रुकेगी नहीं। और यहाँ आप देख सकते हैं हमारे भाजी का कलर कितना अच्छा आया बिना कलर के, क्योंकि हमने इसमें बीटरूट ऐड किया था और जो कश्मीरी लाल मिर्च है ना वो ऐड की थी। बहुत ही स्वादिष्ट भाजी यहाँ पर बन कर के तैयार हुई है। आप इस स्टेज में नमक, नींबू वगैरह चेक कर लें। और यहाँ पर अभी आ गया पाव लेकर के सेकने के लिए, और वो भाजी मुंह में भी नहीं लगाता, मतलब सटाता तक नहीं है। मतलब भाजी क्या, वो कोई भी ग्रेवी वाली सब्जियाँ नहीं खाता है, क्योंकि उसे लगता है कि पता नहीं मैंने इसमें क्या-क्या मिक्स करके दे दिया है। वो हमेशा ड्राई सब्जियाँ खाता है, जैसे आलू, भिंडी, कैरेट, इसी तरह से खाता है। I hope वो जल्दी से ग्रेवी वाली भी सब्जियाँ खाना स्टार्ट कर दे। और यहाँ पर हम क्या करेंगे ना कि अब पाव सेक लेंगे। तो मैंने यहाँ पर पैन में बटर ऐड किया है, साथ ही बारीक कटा हरा धनिया ऐड कर देंगे और जो लहसुन और मिर्च वाली चटनी थी ना वो ऐड करेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। साथ ही एक चुटकी pav bhaji masala ऐड किया है। और अब हम क्या करेंगे, पाव को दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। जितना भी आपको क्रिस्पी पसंद हो, वैसे आप सॉफ्ट रखिएगा तो बहुत ही अच्छा लगता है भाजी के साथ खाने में। अगर आपको थोड़ा सा क्रिस्पी पसंद हो तो क्रिस्पी सेकिएगा। अभी मैं यहाँ पर सर्व कर ले रही हूँ भाजी। आप देख सकते हैं कितना गजब का कलर आया है, आपके मुंह में भी पानी आ रहा होगा। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अमेजिंग और इजी रेसिपी है। जब भी आपको कुछ इस तरह से चटपटा स्ट्रीट स्टाइल खाने का मन करे ना तो पाव भाजी मतलब मस्ट रेसिपी है, बहुत ही अमेजिंग लगती है। और यहाँ पर आशीष को भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, मुझसे भी रुका नहीं गया तो मैंने बोला मुझे भी खिला दीजिए। और ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी, बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।